Hello guys, welcome back to the new video. आज की इस वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों के लिए टॉप फोर बेस्ट 5G पच्चीस हज़ार से लेकर अट्ठाईस हज़ार तक के स्मार्टफोन सेलेक्ट किए हैं, जो कि इस टाइम पर आपको कर्व डिस्प्ले के साथ ऑफर किए जा रहे हैं अलग अलग कंपनियों की तरफ से। इस वीडियो के अंदर काफ़ी रिसर्च, एनालाइज एंड रिव्यू करने के बाद ये टॉप स्मार्टफोन सेलेक्ट किए हैं फोर, जो कि आपके लिए वैल्यू फॉर मनी रह सकते हैं। इनमें आपको मोस्ट प्रोबेबली कैमरा सेटअप एकदम टॉप नच लेवल का देखने को मिलेगा, साथ ही डिस्प्ले कर्व देखने को मिलेगी, AMOLED and five thousand M H की बैटरी के साथ आपको फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट भी दी गई है। इनमें आपको काफ़ी अच्छा पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। अगर आप कोई भी हैवी वर्क करना चाहते हैं या फिर अल्ट्रा एचडी में गेमिंग करना चाहते हैं तो आप इजीली कर पाओगे। विदाउट टाइम वेस्ट के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लेना। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको चारों स्मार्टफोनों के बारे में बताने वाला हूँ सारे स्पेक्स। सबसे पहले बात करते हैं इस लिस्ट के फर्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि रहता है वीवो की तरफ से I Q seven. इस स्मार्टफोन के प्राइस आपको पच्चीस हज़ार के अराउंड देखने को मिल जाएंगे। फीचर लोडेड स्मार्टफोन है, डिज़ाइन भी आपको काफ़ी अच्छी प्रीमियम देखने को मिल जाती है। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारे फीचर एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। तो इसमें आपको AMOLED one twenty hertz के रिफ्रेश रेट के साथ सिक्स पॉइंट सिक्सटी टू इंचेस की डिस्प्ले दी गई है, जिसमें आपको H D R ten plus की सपोर्ट भी दी गई है। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है ये, थर्टीन हंड्रेड नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। इसमें प्रोसेसर देखने को मिलता है ऑक्टा कोर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन वाला triple eight five G five nanometer के साथ आता है। एंड्रॉइड वर्जन इलेवन पर बेस्ड है और फनटच इलेवन पॉइंट वन पर आपको रन करते हुए देखने को मिलेगा। Eight G B one twenty eight G B के बेस वेरिएंट से आता है। U F S three point one type की स्टोरेज है। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है। फोर्टी एट मेगा पिक्सल का प्राइमरी कैमरा, तेरह मेगा पिक्सल का टेलीफोटो और तेरह मेगा पिक्सल का ultra wide. Four K sixty F P S में मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं रियर कैमरे से। फ्रंट में आपको सोलह मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। स्टीरियो स्पीकर्स हैं, ओ टी जी सपोर्ट करता है ये smartphone. In display fingerprint sensor के साथ आता है। इसमें आपको फोर थाउजेंड एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी, जिसके साथ आपको सिक्सटी सिक्स what की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट देखने को मिल जाएगी। बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करते हैं तो two hundred nine point five gram का वेट है। इसमें आपको एट पॉइंट सेवन एम की थिकनेस देखने को मिल जाएगी। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के अंदर वीवो की तरफ से I Q seven feature loaded smartphone है, जो कि आपकी इजीली सारी रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर रहा है। मैंने स्टेप बाय स्टेप सारे स्पेक्स आपको बता दिए हैं, तो आप इसकी तरफ जा सकते हैं। बेटर वैल्यू फॉर मनी है। अब बात करते हैं नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि रहता है Xiaomi की तरफ से Redmi K fifty आई। अगर आपको मोस्ट प्रोबेबली एक गेमिंग स्मार्टफोन चाहिए तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेटर डील रह सकती है। इसमें आपको गेमिंग के हिसाब से जो फीचर देखने को मिलते हैं वो आपको काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। Double F S L C D six point six inch इसकी डिस्प्ले है। गेमिंग में आपको रिफ्रेश रेट अच्छा चाहिए होता है तो एक सौ चवालीस हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है। इसमें डॉल्बी विजन है, एच डी आर टेन की सपोर्ट है, सिक्स हंड्रेड फिफ्टी नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। डिस्प्ले में गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन भी दी गई है। एंड चिपसेट देखने को मिलता है दोस्तों, इसमें आपको ऑक्टा कोर मीडियाटेक डायमेंसिटी वाला eight thousand hundred five nanometer के साथ आता है। एंड्रॉइड वर्जन ट्वेल्व पर आपको आउट ऑफ the box देखने को मिलेगा, जो कि अपग्रेडेबल एंड्रॉइड थर्टीन है। एम आई you I fourteen पर आपको रन करते हुए देखने को मिलेगा। Six G B one twenty eight G B के बेस वेरिएंट से आता है। U F S three point one type की स्टोरेज है। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है।
मेन कैमरा आपको 64 मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस, 4K 30 FPS में आप easily like maximum video record कर सकते हैं। फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, स्टीरियो स्पीकर्स हैं, 3.5 एम का जैक है, ओटीजी सपोर्ट करता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, 5080 एम एच की बैटरी है, जिसके साथ आपको 67 वाट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगी। बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो इसमें आपको 200 ग्राम का वेट देखने को मिलेगा और 8.9 एम की थिकनेस। ये स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा है, पावरफुल है और साथ ही फीचर लोडेड है, जो कि ऑलरेडी मैंने आपको सारे फीचर बता दिए हैं। इस प्राइस पॉइंट पर आपको इसको भी कंसीडर कर सकते हैं। ओके, अब बात करते हैं नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि रहता है दोस्तों रियलमी की तरफ से 11 प्रो प्लस 5G। ये स्मार्टफोन आपको 27 से फिर अट्ठाईस हज़ार के आसपास देखने को मिल जाएगा। टॉप लेटेस्ट मॉडल है, रियलमी की तरफ से रिसेंटली लॉन्च हुआ है। इसमें आपको काफ़ी अच्छे फीचर दिए गए हैं। प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से स्मार्टफोन के अंदर काफ़ी अच्छे स्पेक्स ऑफर किए गए हैं रियलमी की तरफ से। डिस्प्ले में आपको कर्व डिस्प्ले देखने को मिलेगी AMOLED 6.7 इंचेस की, जिसमें आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। डिस्प्ले में 1 बिलियन कलर्स की सपोर्ट, HDR10+ की सपोर्ट, 950 नीट्स की पीक ब्राइटनेस। प्रोसेसर दिया गया है इसमें आपको ऑक्टा कोर मीडियाटेक वाला डायमेंसिटी 7050 6 नैनोमीटर के साथ आता है। एंड्रॉइड वर्जन 13 पर बेस्ड है। रियलमी UI 4.0 पर आपको रन करते हुए देखने को मिलेगा। इसमें आपको base variant eight G B two fifty six G B का देखने को मिलेगा। रियर पार्ट में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। 200 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो, 4K 30 FPS में आप मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट में आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। स्टीरियो स्पीकर्स है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है। 5000 एम एच की बैटरी के साथ आपको 16 वाट की वाइड फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी। ये स्मार्टफोन 6 लाख के अराउंड अंतुतु स्कोर करता है। साथ ही इसमें आपको काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी ऑफर की गई है। बैक फ्रेम प्लास्टिक की है, इसमें आपको बैक में लेदर फिनिशिंग देखने को मिलेगी, बिल्कुल यूनिक डिजाइन के साथ, जो कि आप ऑफिशियल वीडियो में देख पा रहे होगे। साथ ही इसमें आपको 183 ग्राम का वेट देखने को मिलेगा, 8.2 mm की थिकनेस। इसको आप डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हैं। इन हैंड फील आपको काफ़ी अच्छी प्रीमियम देखने को मिलेगी और साथ ही फीचर भी काफ़ी अच्छे दिए गए हैं इस प्राइस पॉइंट पर। अब बात करते हैं नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि रहता है अगेन रियलमी की तरफ से 10 प्रो प्लस। ये स्मार्टफोन 26 से सत्ताईस हज़ार के आसपास देखने को मिल जाएगा। इसमें भी काफ़ी अच्छे फीचर ऑफर किए गए हैं और डिज़ाइन तो रियलमी काफ़ी अच्छी like premium in hand feel के साथ बना रहा है। जैसे कि इसमें आपको कर्व डिस्प्ले AMOLED देखने को मिल जाती है 6.7 इंचेस की, जिसमें आपको 1 बिलियन कलर्स की सपोर्ट दी गई है, HDR10+ की सपोर्ट है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, 800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। साथ ही आपको चिपसेट दिया गया है इसमें ऑक्टा कोर मीडियाटेक डायमेंसिटी वाला 1080 6 नैनोमीटर के साथ आता है। एंड्रॉइड वर्जन 13 पर बेस्ड है। रियलमी UI 4.0 पर ये स्मार्टफोन रन करता है। काफ़ी अच्छा आपको neat and clean user interface के साथ पावरफुल चिपसेट देखने को मिलता है। इसमें आपको six G B one twenty eight G B का बेस वेरिएंट देखने को मिलेगा। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है, 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का आपको मैक्रो लेंस दिया गया है। 4K 30 FPS में आप रियर कैमरे से मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा, स्टीरियो स्पीकर्स है एंड साथ ही इसमें आपको in display fingerprint sensor offer किया गया है। सिक्योरिटी काफ़ी अच्छी है। 5000 एम एच की बैटरी के साथ इसमें आपको 67 वाट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट देखने को मिलेगी।
फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड के अराउंड अंतुतु स्कोर जाता है स्मार्टफोन का, काफ़ी अच्छा स्कोर है। बैक फ्रेम प्लास्टिक की है, ग्लास की प्रोटेक्शन डिस्प्ले के अंदर दी गई है। 173 ग्राम का वेट है और 7.8 mm की थिकनेस है। इसको भी आप परचेस कर सकते हैं, ये भी इस प्राइस पॉइंट पर काफ़ी the better value for money smartphone है। बाकी दोस्तों ये चारों स्मार्टफोन आपको अट्ठाईस हज़ार से नीचे के देखने को मिल जाएंगे, जो कि ऑलरेडी मैंने आपको प्राइस एक्सप्लेन कर दिए हैं चारों स्मार्टफोनों के स्टेप बाय स्टेप। आप अपनी प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग इन चारों स्मार्टफोनों में से कोई सा भी परचेस कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लेना, ये वीडियो अपने दोस्तों में शेयर कर देना। दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले और एक ऐसी ही न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.